जाना है तो हमें इस चीजों में नया पन लाना पड़ेगा और लोगों में भी जागरूता बढ़ाएं मिलेट से जुड़ी नई वेबसाइट भी बनाई जा सकती हैं लोग आएं मिलेट से क्या क्या बन सकता है क्या कैसे बन सकता है क्या फायदा हो सकता है एक जागरूते का बियान चल सकता है मैं मानता हूँ कि इसको इसके फाइदे क्या होता है इससे जुड़ी रोचक जानकारी हम इस वेब साइट पर रख सकते हैं ताकि लोग उसको उसके साथ जूड़ सकते हैं मैं तो सभी राज्यों से भी आगरा करूंगा कि आपका राज्य का एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट, आपकी अग्रिकल्चर उनिवर्सिटीज, आपके साइन्टिस्ट और प्रोग्रेसिव किसान, इन में से कोई टांस्पोर्स बनाईए, और 2023 में जब बिश्व मिलेटियर मनाता होगा, तब भारत को उसे कैसे योगदान करें, भारत कैसे लीड करें, भारत क और रिसर्च के समाधानों से, अब मिलेट्स और अन्यानाजों को और विक्सित करना बहुत जरूरी है, मकसद ये कि देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग जरूरतों के हिसाब से उन्हें उगाया जा सके, आज जिन क्रॉप्स की वराइटी लॉंच हुई है, उन में इन प्रयासों की जलग भी हमें दिख रही है, मुझे ये भी बताया गया है, कि इस समय देश में, डेड़ सो से अधिक क्लस्टरस में, वहां की परिसितियों के मुताबिक, क्रिशी तक्नीकों पर प्रयोग चल रहे हैं, सात्यों, खेती की जो हमारी पुरातन परंपराय हैं, उसके साथ साथ मार्च टू फ्यूचर, पहले मैंने कहां बेक टू बैजिक, और फिर इसके साथ जोड़ना है, मार्च टू फ्यूचर भी उतना ही आवश्क हैं, फ्यूचर की जब हम बात करते हैं, तो उसके मुल में आधूनिक टेक्नोलोजी है, खेती के नए अजार है, आधूनिक कृषी मशीनों और उपकरोनों को बढ़ावा देने का प्रयासों का प्रणामा दिख रहा है, आने वाला समय स्मार्ट मशीनों का है, स्मार्ट उपकरोनों का है, देश में पहली बार गाउं की प्रॉपर्टी के दस्तावेत तयार करने में ड्रॉन की भुमी का हम देख रहे हैं अब खेती में भी आदुनिक ड्रॉन्स और सेंसर्स के उप्योग को बढ़ाना है इससे खेती से जुड़ा हाई क्वालिटी डेटा हमें मिल सकता है ये खेती की चुनोतियों से जुड़े रियल टाइम समाधान तयार करने में भी मदद करेगा हाल में लागू की गई नई ड्रॉन नीती इसमें और सहाइक सुद्ध होने वाली है साथियों बीच से बाजार लेकर के बाजार तक ये बीच से बाजार तक का जो पूरा इको सिस्टिम है देश उसे जो तयार कर रहा है उसे हमें लगातार आधुनिक बनाते रहना है इसमें आर्टिफिशल इंटेलिजन्स, डेटा अनालिटिक्स और ब्लॉक्चेन टेक्नोलोजी डिमांड और सप्लाइ इससे जुड़ी चुरोतियों को दूर करने पर बहुत मदद कर सकती है पहुंचा सके, देश का हर किसान विशेश रुप से छोटा किसान इन नए उपकरों नई टेक्नोलोजी का उप्योग करेगा तो क्रिसी सेक्टर में बड़े परिवर्त तनाएंगे किसानों को कम दाम में आधुनिक टेक्नोलोजी उपलब्द कराने वाले स्टार्ट अप्स के लिए भी ये बहतरी अवसर है मैं देश के विवाओं से इस अवसर का लाप उठाने का आग्रह करूंगा साथियों आज आधी के इस अमरित काल में हमें क्रिसी से जुड़े आधुनिक विज्ञान को गाउं गाउं घर गर तक पहुंचाना है नई राष्ट्रिय सिख्षानीती में इसके लिए कुछ बड़े कदम उठाए गए हैं हमें अब कोशिश करनी है कि मिडल स्कूल लेवल तक क्रिसी से जुड़ी रिसर्च और टेक्नलोजी हमारे स्कूली प्राटिकर्ट